Hello guys, welcome back to my channel, welcome to finance market, welcome to another video. दोस्तों आगे बढ़ूँ उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए, आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले और आप उसे सबसे पहले देख पाएँ। दूसरी रिक्वेस्ट ये रहेगी दोस्तों कि demat account open कराना है आपको या आपके किसी दोस्त को, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उस लिंक को क्लिक करके आप UPSTOX के अंदर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे VIL के बारे में, यानी Vodafone-idea Ltd के बारे में। यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर कोई लेटेस्ट अपडेट है कि नहीं है। दोस्तों एक छोटी सी अपडेट मैं आपको देना चाहूँगा, उससे पहले आपसे स्टेटस जो है इसके आज के दिन का यानी मंडे के दिन का शेयर करना चाहूँगा। दोस्तों मंडे के दिन यानी सिक्स्थ ऑफ जुलाई 2020 को ओपन होता है टेन पॉइंट वन ज़ीरो पे, वहाँ से लो बनाता है 9.75 का और हाई बनाता है 10.10 का। मतलब जो इसका आज ओपन प्राइस है वही इसका हाई है। 52 वीक लो अगर आप देखें तो 2.40 है और 52 वीक हाई 13.15 का है। प्रीवियस क्लोज 10.00 पे था यानी फ्राइडे के दिन। लोअर सर्किट आज के दिन का लगा था 9.00 और अपर सर्किट 11.00 का है। अब बात करें करंटली अभी ये 9.80 पे ट्रेड हो रहा है, जो कि 0.20 ऊपर है, यानी minus two, sorry, zero point two zero point नीचे है, माइनस टू परसेंट नीचे है। टोटल वॉल्यूम ट्रेडेड की बात करें तो 168.7 मिलियन। स्टेटिस्टिक्स में अगर और देखें अगर मार्केट कैप की, तो यहाँ पे दोस्तों 28,160.68 करोड़, फेस वैल्यू 10.00 है। बीटा अगर आप चेक करेंगे तो 1.01 मिलेगा। इंडस्ट्री का पी बाई ई वैल्यूएशन अगर आप चेक करेंगे तो 2.55 है। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की बात करें तो 26.03% है। टेक्निकल ट्रेंड की अगर बात करें दोस्तों तो टोटली न्यूट्रल है। आप देख सकते हैं कई, कई दिनों से हम लोग ये देख पा रहे हैं कि ये 10.00 के अराउंड अराउंड रोटेट हो रहा है। तो इसका पाइवोटेड लेवल है कि अगर आप देखेंगे तो 10.03 मिलेगा। रेजिस्टेंस फर्स्ट जो इसको फेस करना पड़ेगा 10.22 पे है। रेजिस्टेंस नंबर 2 अगर इसको फेस करना पड़ेगा 10.43 पे एंड रेजिस्टेंस लेवल 3 10.62 पे फेस करना पड़ेगा। सपोर्ट लेवल 1 9.82 का है, सपोर्ट 2 है इसको 9.63 पे और सपोर्ट 3 है 9.42 पे। पाइवोटेड लेवल मैंने आपको अभी बताया 10.03% है, 10.03 है। अब मैं रिटर्न परसेंट की बात करूं दोस्तों तो 1 वीक का रिटर्न परसेंट है minus seven point five five percent, one month का minus eighteen point double three percent, three months का देखेंगे तो two hundred six point eight five percent है, 6 मंथ्स का चेक करेंगे तो 56.80% है, 1 ईयर का अगर आप चेक करें तो माइनस फोर्टीन पॉइंट फोर वन परसेंट है।
अब मैं कुछ स्ट्रेंथ्स की बात करें दोस्तों तो आप पूछ सकते हैं कि यहाँ पे इसके अंदर कुछ पॉजिटिव है कि नहीं है। दोस्तों देखिए, एक पहला पॉजिटिव पॉइंट तो ये है कि कंपनी जो है उसका जो इंक्रीजिंग रेवेन्यू है ना एवरी क्वार्टर, वो हर क्वार्टर में इंक्रीज हो रहा है revenue from the past two quarters. Last के टू क्वार्टर से ऐसा देखने को मिल रहा है, जो कि आप कह सकते हैं कि लॉकडाउन वाली सिचुएशन हो गई हो, इसकी वजह से हो रहा है शायद। सेकेंड पॉइंट है company with zero promoter pledge. आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे प्रमोटर्स के पास जो भी स्टेक है उसका ज़ीरो परसेंट प्लेज है, यानी प्लेजिंग नहीं है, जो कि गुड साइन है, एक पॉजिटिव साइन है। थर्ड पॉइंट अगर हम बात करें तो वो है stock gained more than twenty percent in one month. एक महीने के अंदर लगभग ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पे गेन दिया है। और नेगेटिव पॉइंट्स होप आपको सबको पता ही है, बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स है। सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट तो यही है एजीआर क्राइसिस, एजीआर इशू जो है इसके ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा बन के मंडरा रहा है और उस खतरे को रिजॉल्व करने के लिए सुप्रीम कोर्ट कोई जल्दी से अपना फैसला भी नहीं सुना रहा है, ठीक है। और थ्रेटिंग में कुछ नहीं है ऐसा। सो, ये सारी चीज़ें हैं जो स्टेटस है। अब आपको मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे आ, मैंने टेक्निकल भी देख लिया, टेक्निकल भी हम लोगों ने देख लिया है। अब न्यूज़ की बात करें दोस्तों तो न्यूज़ देखिए कुछ अपडेट्स तो ख़ास नहीं है, लेकिन यहाँ पे न्यूज़ दोस्तों आ, ये दो दिन तीन दिन पहले ही है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने जो टैक्स डिपार्टमेंट है उससे उसे ऑर्डर दिया है, ऑर्डर सुनाया है कि आपको 833 करोड़ वीआईएल को वापस करने हैं। तो छोटी सी आर्टिकल है, मैं ध्यान से पढ़ता हूँ, आप भी ध्यान से सुनिएगा। The Bombay High Court has directed the Revenue Department to refund 833 crore to Vodafone Idea for assessment year 2014-2015 within two weeks from the date of this order. 2014-2014 जो सेशन था उसके अंतर्गत जो 833 करोड़ जो है रिफंड करना है और टैक्स डिपार्टमेंट, रेवेन्यू डिपार्टमेंट को, या this is the order from Bombay High Court. After a Supreme Court direction, the Revenue Department had issued intimation under Section 245 proposing certain adjustments to the refund and also passed order under the same section on May 28, 2020, determining the net refund of rupees 833 crore. However, no refund was released despite many reminders. बहुत सारे रिमाइंडर्स के बावजूद भी किसी तरीके का रिफंड अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ।
The Bombay High Court in its order said that the Supreme Court order as far the Revenue Department is concerned has attained finality and after already having invoked powers under Section 245, the department cannot withhold the admitted refundable amount on the ground that the respondents may have a future demand against the petitioner arising out of the pending assessment orders. Section 245 employers of tax officers to adjust refund amounts against any outstanding tax demand. The HC, yani High Court, rejected the Revenue Department's certain uh, contention that the refund was withheld as per the provisions of Section 241A. It says that the Revenue Department cannot be allowed to invoke provisions of Section 241A for the first time in the affidavit in reply against the writ petition filed by the SSC yani VIL and such exercise of power under the say under the said section is subject to previous approval of Principal Commissioner of Income Tax, which was not obtained in the present case. Besides, the HC yani High Court also maintained that Section 241A is not attracted to the refund of any assessment year prior to 2017-2018. So this is the end of this article. इस आर्टिकल का कंक्लूजन यही है दोस्तों कि यहाँ पे supreme sorry Bombay high court ने ऑर्डर दिया है जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है उससे 833 करोड़ वापस करने हैं वोडाफोन-आइडिया को। अब सेशन मैंने आपको अभी पीछे बताया था। ओके, तो ये छोटी सी अपडेट थी और अब देखते हैं क्या होता है। और हम लोगों को पता है दोस्तों कि vodafoneidea के अंदर क्या चल रहा है। एंड सुप्रीम कोर्ट जो है अपना नेक्स्ट जो फैसला है, नेक्स्ट हियरिंग है, वो थर्ड वीक ऑफ जुलाई के अंदर सुनाने वाला है। यानी इसी महीने के अंदर कोई भी डेट जो कोई भी डेट है वो फिक्स्ड की जा सकती है। सॉरी, मैंने डेट बोल दिया था, डेट, कोई भी डेट जो है फिक्स करी जा सकती है और उस डेट को सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा। और आपको पता भी होगा कि यहाँ पे इन टेलीकॉम सेक्टर्स की कंपनीज़ को क्या करना है, अप फ्रंट पेमेंट यहाँ पे इनको देना है और उसके साथ में ये भी बताना है कि वो उनका क्या रोड मैप है और वो किस तरीके से अपना पेमेंट जो है देंगे, कंप्लीट करेंगे, अपने ड्यूज़ को ज़ीरो बनाएंगे। सो, Yeah we already know this all things. Now अगर आपने यहाँ पे किसी भी पॉइंट पे अगर आपने होल्ड बना ऊपर पॉइंट पे बाय कर रखा है, यानी ट्वेल्व थर्टीन या उससे ऊपर में है, तो आप होल्ड करके बने रहें, बेटर होगा। एंड होप uh, अगर आपको uh, uh, कुछ अगर आप बाय कर सकते हैं और इसके अंदर पोजीशन ले सकते हैं तो आप बनाइए, एवरेजिंग करिए, लेकिन इससे बाहर ना होइए। बाहर होना आपके लिए मतलब एक तरीके से ख़तरा है। आप बाहर होंगे तो दो तरीके से आप बाहर हो सकते हैं, या तो आप नेगेटिव, नेगेटिव मार्जिन के साथ बाहर होंगे या तो पॉजिटिव मार्जिन के साथ। चांसेस बहुत कम है कि आप पॉजिटिव मार्जिन के साथ बाहर होंगे। नेगेटिव मार्जिन के साथ बाहर होना अगर चाहते हैं तो मैं वो बिल्कुल नहीं आपको अलाउ करूँगा, मेरी तरफ से ना रहेगा उसके लिए। आप बने रहें उसके अंदर, हिम्मत रखें और अगर हो सकता है तो उसको एवरेजिंग करके नीचे ले आइए। सिचुएशंस कुछ फेवर में ही हो सकती हैं, चांसेस इसी के भी ज़्यादा हैं, हालांकि नेगेटिव चांसेस भी ज़्यादा हैं लेकिन पॉजिटिव चांसेस भी ज़्यादा हैं। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है। अब देखते हैं, अब यहाँ से कुछ भी प्रेडिक्शन करना उतना ज़्यादा सही नहीं होगा जितना कि खुद फैसला सुनाएगा। फैसले का इंतज़ार करें, बहुत जल्द ही आउटकम इसका आने वाला है। थर्ड वीक के अंदर सब कुछ क्लियर हो जाएगा। So this is end of this video. I hope you understood what I wanted to say. Guys, if you have any doubt, if you want to ask anything, any question, go in comment section and let me understand what you want to ask. And, um, I would like to terminate my talks right here. See you in my next video. Till then, take care.